Welcome to Droanacharya IAS YouTube channel. This is our daily newspaper video. आज है 20th नवंबर और हम आज के The Hindu newspaper के मस्ट रीड न्यूज़ आर्टिकल्स को ब्रीफली कवर करेंगे। वेल, आज के पेपर में एक इसराइल हमास वॉर से जुड़ा हुआ अपडेट है in the form of tentative Gaza deal, इसे हम डिस्कस करेंगे। Plus there is a notable turn of events happening in Indo Maldives relations. क्या हुआ है, रिसेंट अपडेट क्या है, that we will follow. और आज के पेपर में रोड सेफ्टी इन इंडिया से रिलेटेड एक बहुत अच्छा आर्टिकल आया है, so will cover that as well. And lastly will discuss about the broadcasting services regulation bill of 2023. Will try to understand what is this bill all about and इस बिल को लेकर क्या डिबेट चल रही है। सो ये आज के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो, आज का हमारा पहला आर्टिकल इसराइल हमास वॉर से रिलेटेड है। वेल, यूएस मीडिया रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इसराइल, यूएस और हमास के बीच में एक टेंटेटिव एग्रीमेंट या फिर एक टेंटेटिव डील जो है वो रीच आउट की गई है। तो बेसिकली जो हम करंट इसराइल हमास वॉर देख रहे हैं, इसकी शुरुआत अक्टूबर सेवेंथ को होती है, जब हमास जो है वो इसराइल के अंदर इन्फिल्ट्रेट करता है, अटैक करता है, पूरा एक रैम्पेज होता है इसराइल में, और उस टाइम पे 240 हॉस्टेजेस हमास अपने साथ गाज़ा में लेकर आता है। तो अब इस टेंटेटिव डील के अकॉर्डिंग जो हॉस्टेजेस गाज़ा में हैं उन्हें रिलीज़ किया जाए और इसके बदले में 5 दिन का पॉज होगा in this conflict, in this fighting. तो जितनी भी पार्टीज़ हैं वो अपने जो कॉम्बैट ऑपरेशंस हैं वो 5 दिनों के लिए फ्रीज करेंगी और बदले में गाज़ा के अंदर जो हॉस्टेजेस हैं उन्हें रिलीज़ किया जाएगा। वेल, इस टेंटेटिव डील के अंदर ये जो 5 दिन के पॉज की बात की गई है, इसका एक इंटेंट ये भी है कि गाज़ा के अंदर जो ह्यूमैनिटेरियन एड है वो भी यहाँ पे पहुँच पाएगी। हालाँकि इजरायली प्राइम मिनिस्टर ने और साथ ही में यूएस ऑफिशियल्स ने आ, इनकार किया है कि किसी भी तरह की डील हमास के साथ नहीं हुई है, लेकिन कतरी प्राइम मिनिस्टर जो हैं उन्होंने अपना एक कॉन्फिडेंस शो किया है कि एक हॉस्टेज डील इसराइल, यूएस और हमास के बीच में हो रही है एंड जिसके बेसिस पे यूएस मीडिया ने ये रिपोर्ट यहाँ पे प्रेजेंट की है कि एक टेंटेटिव डील बहुत जल्द रीच आउट हो सकती है between Israel, US and Hamas. Well, और ज़्यादा यहाँ पे कुछ नहीं है हमारे पास, एक ये अपडेट के तौर पे ही है। तो जब ऑफिशियली कोई कंफर्मेशन आती है तब हम और डिटेल में देखेंगे, but this article is majorly an update to what is happening in you know Israel and Hamas conflict. Moving ahead, हमारा अगला news article international relations perspective से इंपॉर्टेंट है, specially when it comes to India and its neighbourhood.
वेल, रिसेंटली मालदीव्स के प्रेसिडेंट डॉक्टर मोहम्मद मुइज़ू ने इंडियन गवर्नमेंट को ऑफिशियली रिक्वेस्ट किया है कि मालदीव्स में जो इंडियन मिलिट्री पर्सोनल स्टेशन हैं उन्हें मालदीव से विड्रॉ किया जाए। अब यहाँ पे पहला क्वेश्चन जो हमारे माइंड में आता है वो ये है कि मालदीव्स के अंदर इंडिया के मिलिट्री पर्सोनल्स को स्टेशन किया क्यों गया है। वेल, इस चीज़ को आप समझें कि मालदीव्स में बेसिकली दो इंडियन हेलीकॉप्टर्स जो हैं उनके ऑपरेशन को लेकर इन मिलिट्री पर्सोनल्स को वहाँ पे स्टेशन किया गया है। तो इंडिया और मालदीव्स के बीच में आ, कुछ बायलेटरल एग्रीमेंट्स के तहत ये जो इंडियन हेलीकॉप्टर्स हैं उन्हें मालदीव्स में भेजा गया, बेसिकली मालदीव्स को असिस्ट करने के लिए। कोई मैरीटाइम सर्वेलेंस करनी है, कोई सर्च या रेस्क्यू ऑपरेशन है या कोई मेडिकल इवैक्यूएशन कोई मिशंस हैं, उसमें मालदीव्स की हेल्प करने के लिए, असिस्टेंस के लिए इंडियन हेलीकॉप्टर्स मालदीव्स में स्टेशन किए गए हैं। और इन्हीं हेलीकॉप्टर्स की, अ, you know operational readiness को मेंटेन करने के लिए कि कोई भी सिचुएशन अगर आती है तो ये हेलीकॉप्टर्स रेडी हैं उसमें, उसमें मालदीव्स को असिस्ट करने के लिए, उसी के लिए एक प्रॉपर इंडियन टीम जिसमें पायलट्स और मेंटेनेंस क्रू जो है उसके लिए उन्हें वहाँ पे स्टेशन किया गया है। हालांकि मालदीव्स के प्रेसिडेंट ने ये एक्नॉलेज भी किया है कि इन दोनों हेलीकॉप्टर्स ने मालदीव्स को डिफरेंट डिफरेंट इमरजेंसी सिचुएशंस के अंदर असिस्ट किया है, आ, कुछ इमरजेंसी मेडिकल इवैक्यूएशंस के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, but still they have requested Indian government कि जो मिलिट्री पर्सोनल्स हैं मालदीव्स के अंदर आप उन्हें विड्रॉ कर लीजिए। अब इस रिक्वेस्ट का अगर आप समझें तो इसका जियोपॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट बहुत ब्रॉडर आ जाता है, क्योंकि देखो इंडियन ओशन रीजन में मालदीव्स प्रेजेंट है एंड वैसे भी जब हम चाइना की बात करते हैं तो वी आर सीइंग कि इंडियन ओशन रीजन के अंदर चाइना अपना इन्फ्लुएंस जो है वो बढ़ा रहा है, बढ़ाना चाहता है। और मालदीव्स का यहाँ पे रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि हिस्टोरिकली भी मालदीव्स इंडिया और चाइना के इन्फ्लुएंस के बीच में स्वे करता रहा है and it has always appeared to be you know reasserting its autonomy when it comes to foreign affairs. और इस मूव को हम ऐसे भी देख सकते हैं कि जो लास्ट मालदीवियन गवर्नमेंट थी it was pro India and इस प्रेजेंट, uh, you know government का ये अटेम्प्ट है ताकि उनकी जो फॉरेन पॉलिसी है उसे वो रिकैलिब्रेट कर सकें और ये जो दो मेजर पावर्स हैं इंडिया और चाइना उसके बीच में एक बैलेंस वो स्ट्राइक कर सकें। वेल, मालदीव्स की जो न्यू एडमिनिस्ट्रेशन हमारे पास आई है, Maldives has a new president now, तो उनके आने से ये एक बड़ा डिप्लोमेटिक शिफ्ट ज़रूर है, but India has shown its commitment कि हम एक कंस्ट्रक्टिव डायलॉग जो है इस न्यू मालदीवियन गवर्नमेंट के साथ, एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मेंटेन रखेंगे। वेल, इस डेवलपमेंट के साथ एक नया चैप्टर ओपन हो जाता है when it comes to the diplomatic narrative between India and Maldives. It opens a dialogue for both the nations, for India and Maldives, to redefine their partnership. तो ये इंडिया और मालदीव रिलेशंस के अंदर एक बड़ा डिप्लोमेटिक शिफ्ट हमें यहाँ पे देखने के लिए मिला है।
मूविंग अहेड, आज के हमारे न्यूज़पेपर में रोड सेफ्टी इन इंडिया इस इशू को डील करता हुआ एक बहुत इंपॉर्टेंट एडिटोरियल आप देखेंगे। सी, रोड्स की जब हम बात करते हैं, we related with opportunities. Roads को यूज़ करते हैं हम कम्यूट करने के लिए, to connect, to you know transport, travel. मतलब आप ये समझ लीजिए कि एक कंट्री की मॉडर्नाइजेशन, उस कंट्री की इकोनॉमिक प्रोग्रेस और साथ ही में रोड्स का नेटवर्क, ये साइड बाय साइड चलता है, ठीक है। अब हमारे पास यहाँ पे United Nations World Health Organization W H O का एक डाटा प्रेजेंट किया गया है which says कि इंडिया में हर साल तीन लाख लोग रोड एक्सीडेंट्स की वजह से जिनकी डेथ होती है। तो मतलब इसे अगर हम थोड़ा और इक्विवेलेंट करें तो इंडिया में हर दिन हर घंटे थर्टी फोर पीपल, थर्टी फोर लोगों की डेथ रोड एक्सीडेंट्स की वजह से होती है। बहुत बड़ा नंबर है ये। और यहीं पे अगर हम उनकी बात करें, अ, जिनको लाइफ ऑल्टरिंग इंजरीज होती हैं रोड क्रैशेज में, वो नंबर तो एक्सपोनेंशियली बहुत ज़्यादा है। तो देखिए, एक तो ह्यूमन सफरिंग तो हो ही रही है, ठीक है, हर दिन हर घंटे थ-, थर्टी फोर लोगों की डेथ होना, साथ ही में ये जो रोड क्रैशेज हैं इसका इकोनॉमिक लॉस भी हो रहा है। रोड क्रैशेज की वजह से इंडिया की जीडीपी का five to seven percent cost जो है हम, हम उसे लूज़ करते हैं because of the road accidents, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये नहीं कि हमने इंडिया के फिगर की बात की तो इंडिया में ही रोड एक्सीडेंट्स होते हैं, नो, रोड एक्सीडेंट्स एक ग्लोबल प्रॉब्लम है। हर साल every year one point three million people are killed in the road crashes. लेकिन फिर यहाँ पे इंडिया की डिस्कशन हम इसलिए भी कर रहे हैं क्योंकि हर चार एक्सीडेंट्स में से एक एक्सीडेंट इंडिया में होता है। तो दुनिया में अगर चार एक्सीडेंट डेथ्स हो रही हैं तो हर चार में से एक एक्सीडेंट डेथ इंडिया की है। तो numbers are huge and therefore we need to talk about, we need to discuss this issue of road safety in India. वैसे इस आर्टिकल को इसलिए भी आज के पेपर में से प्रेजेंट किया गया है, कल नाइनटीन्थ नवंबर को world day of remembrance of road traffic victims जो है, आ, उसे मनाया जाता है। बेसिकली, आ, रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स के जो विक्टिम्स हैं, उनकी जो फैमिलीज़ हैं, उनके लिए एक प्लेटफॉर्म बनाया गया है to remember and to support and to act in such a way जिससे कि सबके लिए एक वेकअप कॉल आ सके कि we need to boost our road safety. Road safety measures को इंक्रीज़ करने के लिए हमें बहुत से स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट्स की ज़रूरत है। साथ ही में पॉलिटिकल विल भी होनी चाहिए, नेशनल लेवल पे, स्टेट लेवल पे, लोकल लेवल पे, और सारी सोसाइटी का एक कलेक्टिव माइंडसेट होना चाहिए। मतलब every one of us is a road user और हर एक पर्सन के माइंड में ये रोड सेफ्टी जो है वो इनकॉर्पोरेटेड होनी चाहिए। इवन लास्ट वीक हमारे पास um, इसी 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 को लेकर अवेयरनेस रेज करने के लिए इंडियन गवर्नमेंट ने एक रिपोर्ट रिलीज़ की थी जिसमें ये कहा गया कि 2022 लास्ट ईयर अब तक के ट्रैफिक क्रैशेस में मोस्ट फेटल ईयर रहा है, मतलब 2022 में सबसे ज़्यादा रोड क्रैशेस हुए हैं। तो इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम रोड सेफ्टी मेजर्स को इंक्रीज़ करने के लिए स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट्स लेकर आएँ, एक सेफ्टी मेजर्स को बूस्ट करें हर लेवल पे, national level, state level, local level, individual level तक जो कॉन्ट्रीब्यूशंस होनी चाहिए वो हो सके। अब इसे लेकर हमारा फोकस कहाँ पे होना चाहिए? देखिए, प्रायोरिटी एरियाज़ में सबसे बड़ी प्रायोरिटी है कि हमें सीट बेल्ट के यूज़ को बढ़ाना है, not just for driver, for passengers as well, क्योंकि ये हमारे पास प्रेजेंटेड है कि अगर पर्सन ने सीट बेल्ट पहनी हुई है तो 45 टू 50% डेथ के चांसेस रोड क्रैशेस में डिक्रीज हो जाते हैं। इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सीट बेल्ट को पहनना। एंड सिमिलरली जो मोटरसाइकिलिस्ट हैं उनके लिए हेलमेट का यूज़ उतना ही इम्पॉर्टेंट है। अगर करेक्ट तरीके से हेलमेट को यूज़ किया जाए तो 42% रिडक्शन होती है इन द फेटल इंजरीज। और वैसे भी हमारे जो वल्नरेबल रोड यूज़र्स हैं, वल्नरेबल कौन होते हैं? जैसे कि पेडेस्ट्रियंस, साइकिलिस्ट जो हैं, जो टू व्हीलर्स को राइड करते हैं, जितनी रोड एक्सीडेंट्स होती हैं उनमें से three quarters in vulnerable road users का होता है। तो इसीलिए हमारे पास ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम हेलमेट के यूज़ को you know promote करें और सही तरह से करेक्ट यूज़ जो है आ, उसे यहाँ पर लेकर आएँ। थर्ड कंसर्न इज स्पीडिंग. हमें स्पीडिंग को रिड्यूस करना होगा और प्लस ड्रिंक एंड ड्राइव के केसेस में ज़ीरो टॉलरेंस हमें शो करनी होगी। हमारे पास गवर्नमेंट ने ये रिलीफ यू नो रिवील किया है कि 70% इंडिया में जो रोड क्रैशेस होते हैं वो स्पीडिंग की वजह से होते हैं। So speeding has to be reduced और ड्रिंक एंड ड्राइव के लिए हमें ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी लेकर आनी होगी ताकि हमारी जो रोड सेफ्टी है वो बढ़ सके। प्लस रोड रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को भी इम्प्रूव करना होगा। There are so many roads in India जो कि सेफ कंडीशंस में नहीं आती हैं, हमें उन्हें सेफ बनाना होगा। हमारे लिए यूनाइटेड नेशंस का एक ग्लोबल कंपेन भी आया है, मेक अ सेफ्टी स्टेटमेंट। इसके तहत हमें पब्लिक अवेयरनेस कंपेन्स लगाने होंगे ताकि सबके अंदर एक बिहेवियरल चेंज आ सके। रोड सेफ्टी एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है, हम आज इसकी बात नहीं कर रहे हैं। हमारे पास 2015 में जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स आए थे उसके अंदर एड्स रोड सेफ्टी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। वी हैव टारगेट 3.6 जो कि ये कहता है कि हमें ग्लोबल डेथ और इंजरीज जो रोड क्रैशेस की वजह से हो रही हैं उसे हाफ पे लेकर आना है। वी हैव अ गोल 11.2 जो कि ये कहता है कि हमें हमारा पब्लिक ट्रांसपोर्ट सेफर, अफोर्डेबल और असेसिबल बनाना है। So this is not just a new call.
प्लस अब यहाँ पे गुड न्यूज़ ये है कि India is taking right steps in right direction. हमारे पास motor vehicles amendment act of 2019 इसी डायरेक्शन में आया है। हम डाटा कलेक्शन के ऊपर बहुत काम कर रहे हैं, हम ऐसे इम्पैक्टफुल मेजर्स लेकर आ रहे हैं, एक्सपर्ट्स की हेल्प लेकर आ रहे हैं ये समझने के लिए कि कहाँ पे एक्सीडेंट्स होते हैं और क्यों होते हैं और हम किस तरह इन्हें रिड्यूस कर सकें। प्लस इस आर्टिकल में यूएन हेलमेट मिशन की भी बात की गई है, जिसके अंदर you know safe helmets का जो एक्सेस है उसे इंक्रीज़ किया जाए, इसके ऊपर स्पेशल फोकस रखा गया है। एंड फॉर this जो हेलमेट प्रोड्यूसर्स हैं उन्हें United Nations low cost ventilated you know standard helmets बनाना के लिए गाइडलाइंस देती है कि अंडर ट्वेंटी डॉलर्स यूनाइटेड नेशंस के स्टैंडर्ड का जो हेलमेट है वो बनाया जाए। तो समझिए इस बात को, it's a whole of a society effort अगर हमें रोड सेफ्टी को बढ़ाना है, क्योंकि रोड सेफ्टी एक कॉम्प्लेक्स और एक मल्टी डायमेंशनल चैलेंज है। ये इतना इंपॉर्टेंट है कि 2021 से लेकर 2030 ये हमारी सेकेंड डिकेड ऑफ एक्शन है फॉर रोड सेफ्टी। एंड इसी के साथ साथ इंडिया का जो मोटर व्हीकल्स अमेंडमेंट एक्ट 2019 है, इसे हमें सही तरीके से इम्प्लीमेंट करना होगा। इस आर्टिकल में एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात लिखी गई है कि रोड इंजरीज, रोड एक्सीडेंट एक साइलेंट पैंडमिक है। हमें हमें रोड सेफ्टी मेजर्स को बढ़ाकर सिर्फ लाइफ्स ही नहीं, हमारी इकोनॉमी, हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ, इन सबको इम्प्रूव करना होगा। So it's a very good article in today's paper, do read about it. आगे बढ़ते हैं। आज की इस वीडियो का जो लास्ट टॉपिक है that is broadcasting services regulation bill 2023। Well, we will understand, सबसे पहले तो हम ये समझेंगे that why we want to introduce this particular bill. ठीक है, ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज रेगुलेशन बिल 2023 को इंट्रोड्यूस क्यों किया जा रहा है। First of all we will understand that. Then we will see कि इस ड्राफ्ट बिल को लेकर कुछ कंसर्न्स रेज किए जा रहे हैं that whether ये जो, uh, बिल है this will focus genuinely on the public service और ऑन the increasing control और रेगुलेशन। तो ये कुछ क्वेश्चंस जो हैं, जो कुछ डिबेट जो है वो इनिशिएट हुई है because of this you know draft broadcasting regulation bill. तो यहाँ पे बिल्कुल बेसिक को समझते हैं। हमारे पास जो लीनियर ब्रॉडकास्टिंग होती है उसे रेगुलेट करने के लिए, उसे गवर्न करने के लिए एक एक्ट है जिसका नाम है cable television network regulation act of 1995। ये ति-, पिछले तीन डिकेड से लीनियर ब्रॉडकास्टिंग को गवर्न करता है। लेकिन आप देखो प्रेजेंट टाइम्स में बहुत टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हो चुका है, नए नए प्लेटफॉर्म्स इमर्ज हो चुके हैं, D T H, I P T V and O T T platforms, जिसकी वजह से डिफरेंट डिफरेंट चैलेंजेस आ चुके हैं जो कि ये एक्ट फेस करता है। देयरफॉर हमारी जो ministry of information and broadcasting है उन्होंने इस ब्रॉडकास्टिंग सर्विस रेगुलेशन बिल 2023 को प्रपोज किया।
जिसके अंदर एक कॉम्प्रिहेंसिव लॉ बनाने की कोशिश है कि इंडिया के अंदर एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क हमारे पास हो, जिससे कि जिस तरह ब्रॉडकास्टिंग सेक्टर की डिजिटलाइजेशन हो चुकी है इसे हम स्ट्रीमलाइन कर सकें। तो जो करंट चैलेंजेस हमारे पास आए हैं इसे, इससे डील करने के लिए ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज रेगुलेशन बिल 2023 प्रपोज किया गया है। हालांकि ये जो बिल है ये अपने आप में एक फॉरवर्ड लुकिंग बिल है, इसमें बहुत सारे अडेप्टेबल फ्रेमवर्क्स जो हैं वो you know इसमें डाले गए हैं ताकि जिस तरह मीडिया इंडस्ट्री इवॉल्व हो रही है एक टोन यहाँ पे हम सेटअप कर सकें for the future of broadcasting regulations in India. तो ये जो हमारे पास ड्राफ्ट ब्रॉडकास्टिंग रेगुलेशन बिल जो है 2023 का, इसके मेन फीचर्स क्या हैं उसे हम ब्रीफली समझने की कोशिश करेंगे। वेल, इस बिल का सबसे इंपॉर्टेंट फीचर ये है कि हमारे पास अब जितनी भी ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज हैं उन सबको एक सिंगल लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क में डाला जाएगा। तो जो भी तरह की ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज होंगी उनके रेगुलेशन के लिए एक सिंगल एक्ट होगा। तो मतलब हर चीज़ को यहाँ पे कंसोलिडेट किया जाएगा। प्लस आज के टाइम पे हमारे पास जितनी मॉडर्नाइजेशन हो चुकी है, आप देख रहे हो कि ओवर द टॉप, अ, जो हमारे पास ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स हैं इनके ऊपर ब्रॉडकास्टिंग होती है। We have digital news, current affairs, इन सबको प्रेजेंटली I T act of 2000 के अंडर रेगुलेट किया जा रहा था। लेकिन अब इस बिल का मेन एम यही है कि हम एक कंसोलिडेशन कर सकें और हमारे पास एक ब्रॉडकास्टिंग रेगुलेशन का एक्ट हो जिसके तहत हम हर तरह की ब्रॉडकास्टिंग सर्विस को रेगुलेट कर पाएँ। Then also जिस तरह टेक्नोलॉजी और सर्विसेज जो हैं इवॉल्व हो रही हैं, इस बिल के अंदर कुछ कॉम्प्रिहेंसिव डेफिनेशंस को ऐड किया गया है, कुछ ऐसी कंटेम्प्रेरी ब्रॉडकास्टिंग टर्म्स को नई डेफिनेशंस दी गई हैं जिससे कि जो भी नई ब्रॉडकास्टिंग टेक्नोलॉजीज़ हमारे पास आई हैं इन सबको इनकॉर्पोरेट किया जा सके। मतलब एक फ्यूचर रेडी प्रोविजंस इस बिल के अंदर डाले गए हैं। वेल, इस बिल के अंदर सेल्फ रेगुलेशन रिजीम को काफ़ी स्ट्रेंथन अप किया गया है और इसी चीज़ को लेकर काफ़ी डिबेट भी चल रही है क्योंकि इस बिल के अंदर कंटेंट इवैल्यूएशन कमिटीज़ को इंट्रोड्यूस किया गया है और साथ ही में जो प्रेजेंटली हमारे पास इंटर डिपार्टमेंटल कमेटी थी इससे इवॉल्व करके एक मोर पार्टिसिपेटिव और एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव दिया गया है in the form of broadcast advisory council. तो ये जो दो बड़ी चीज़ें हैं, content evaluation committees and broadcast advisory council, इसका सिर्फ एक एम है कि सेल्फ रेगुलेशन को यहाँ पे स्ट्रेंथन किया जाए। ये जो प्रिंसिपल्स हैं these are like the core of this particular bill. Well, इसी के साथ साथ, अ, जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ हैं उनकी एक्सेसिबिलिटी को बढ़ाने के लिए जो उनकी स्पेसिफिक डिमांड्स हैं, अ, उन, उनको मीट करने के लिए कुछ गाइडलाइंस भी इस बिल के अंदर दी गई हैं।
प्लस इस बिल के अंदर ऑपरेटर्स और ब्रॉडकास्टर्स के लिए कुछ स्टेट्यूटरी पेनल्टीज़ या कुछ जो फाइन्स हैं उन्हें इंट्रोड्यूस किया गया है, जैसे एडवाइजरी, वार्निंग या फिर जो सेंसर होता है, कुछ मॉनेटरी जो पेनल्टीज़ हैं दे आर इंट्रोड्यूस्ड। और साथ ही में इन पेनल्टीज़ को बहुत इक्विटेबल रखा गया है, मतलब जो मॉनेटरी पेनल्टीज़ होंगी, जो फाइन है, वो एंटिटी की फाइनेंशियल कैपेसिटी के हिसाब से लगाया जाएगा। उनकी इन्वेस्टमेंट, उनके टर्नओवर को देखते हुए फाइन्स इम्पोज किए जाएंगे, जिससे कि फेयरनेस और इक्विटी जो है वो मेंटेन रहे। तो यहाँ पे आपने इस बिल के मेन फीचर्स को समझ लिया। अब आते हैं इस पर्टिकुलर आर्टिकल के ऊपर, which was talking about कि इस बिल को लेकर एक डिबेट हमारे पास शुरू हो चुकी है और लीगल एक्सपर्ट्स डिवाइडेड हैं। कुछ आर्ग्यूमेंट्स इस बिल के फेवर में आ रहे हैं और कुछ आर्ग्यूमेंट्स इस बिल के अगेंस्ट में हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि वो कौन-कौन से आर्ग्यूमेंट्स हैं जो कि इस बिल को फेवर करते हैं। नाउ पहली चीज़ तो ये है कि ये जो बिल है ये एक बड़ा ट्रांजिशन लेकर आने वाला है। Cable television network regulation act जो 1995 में बना था, उससे निकल के एक नया, एक अपडेटेड, एक मॉडर्नाइज्ड रेगुलेटरी फ्रेमवर्क जो कि प्रेजेंट जो डायनेमिक है हमारा OTT platform, digital media, DTH, IPTV और जो भी इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हमारे पास आने वाली हैं, इन सब को इनकॉर्पोरेट करते हुए एक अपडेटेड लीगल फ्रेमवर्क आएगा। और साथ ही में हमने देखा कि हमारी जो दिव्यांगजन कम्युनिटी है उनके लिए यहाँ पे एक अलग से गाइडलाइंस प्रोवाइड की गई हैं, ठीक है। तो इसीलिए ये एक बड़ा फेवर जो है वो इस बिल के लिए आता है। सेकेंडली, इसमें कुछ ऐसे प्रोविजंस डाले गए हैं जो कि हमने देखा कि सेल्फ रेगुलेशन मैकेनिज्म्स हैं जो कि ब्रॉडकास्टर को एम्पावर करता है। अब यहाँ पे एक प्रॉपर बैलेंस अचीव करने की कोशिश की गई है कि एक तरफ रेगुलेशंस भी हों, लेकिन ऐसा भी ना हो कि इंडस्ट्री की ऑटोनॉमी बहुत ज़्यादा हो गई है। तो इसीलिए एक बैलेंस यहाँ पे अचीव करने की कोशिश की गई है between the regulatory oversight and the industry autonomy. Plus यहाँ पे जो कंटेंट क्रिएटर्स हैं उनको ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी और रेलेवेंस देने के लिए एक डिफ्रेंशिएटेड अप्रोच जो है वो लाई गई है फॉर डिफरेंट कोड्स, ताकि अलग-अलग जो नीड है in terms of the nature of linear और ऑन डिमांड कंटेंट वो उन्हें दिया जा सके। फिर हमने देखा कि इस बिल के अंदर जो पेनल्टीज़ लग रही हैं उनको लिंक किया गया है with the investment and turnover, तो इससे काफ़ी फेयरनेस के जो मेजर्स हैं वो भी यहाँ पे इनकॉर्पोरेट किए गए हैं। लेकिन इस पूरे इशू में there are some arguments जो कि इस बिल के अगेंस्ट भी जाते हैं। सबसे बड़ा कंसर्न यहाँ पे रेज किया गया है कि किस बिल का जो फोकस है वो पब्लिक सर्विस के ऊपर है या फिर गवर्नमेंट का कंट्रोल या रेगुलेशन बढ़ाने के लिए है। तो कंट्रोल और रेगुलेशन को लेकर बहुत एप्रीहेंशंस यहाँ पे रेस की गई हैं, क्योंकि इस बिल के थ्रू जो डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके ऊपर गवर्नमेंट का कंट्रोल इंटेंसिफाई हो सकता है। कैसी कैसी चीज़ें हमारे पास ब्रॉडकास्ट हो रही हैं, सिटीज़न की विंग चॉइसेस के ऊपर भी गवर्नमेंट का कंट्रोल इस्टेब्लिश हो सकता है। तो सबसे बड़ा पॉइंट ऑफ कंटेंशन यहाँ पे कंट्रोल और रेगुलेशन को लेकर रेस किया गया है। देन यहाँ पे केबल रेगुलेशन को लेकर भी कुछ इश्यूज़ को रेस किया गया है कि जो हमारा 1995 का एक्ट था, cable TV television network regulation act, इसका मेन एम था कि इंडिया में जो इलीगल केबल ऑपरेटर्स हैं उन्हें कर्ब डाउन किया जा सके। बट तब भी ट्रांसपेरेंसी की लैक की वजह से क्या हुआ कि एक नेक्सस बन गया between operators, politicians, entrepreneurs and broadcasters. लेकिन अब ये जो नया बिल भी आया है, आ, कुछ आर्ग्यूमेंट्स ये कहते हैं कि इस न्यू बिल के अंदर भी जो लूप होल है उसे पूरी तरह से एड्रेस नहीं किया जा रहा। There could be the conflict of interest and there are some opaque practices within the Indian media industry और जिसे एड्रेस इस पर्टिकुलर बिल में नहीं किया गया है। ये कुछ आर्ग्यूमेंट्स इसके अगेंस्ट में हैं। तो अभी हम यही कंक्लूड कर सकते हैं कि ये जो ब्रॉडकास्टिंग रेगुलेशंस आई हैं, it is not just about compliance. Basically यहाँ पे एम है कि इस तरह का एनवायरनमेंट बनाया जा सके जिससे कि हमारी जो कम्युनिकेशन सर्विसेज हैं आ, उसके अंदर ग्रोथ हो, एक इनोवेशन आए और सबको इसका एक एक्सेस मिल सके। तो हमें एक इक्विलिब्रियम फाइंड करना होगा between the regulation and the industry's autonomy. और इंडिया डेफिनेटली अपने आप को स्ट्रेटेजिकली ऐसी पोजीशन में डाल सकता है जिससे कि हम हमारा जो टेली कम्युनिकेशन सेक्टर है इससे हम स्विफ्टली एडवांस कर सकें और इस पर्टिकुलर एरिया में हमें लॉन्ग टर्म सक्सेस मिल सके। तो इसीलिए आगे भी देखते रहेंगे, ये डिबेट अभी काफ़ी ज़्यादा you know hot debate है, so you should have an idea about all these arguments. So this is all for this video. आज की इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much for watching. I will see you all in my next one. Thank you.